शादी शुदा, हस्बन्ड और वाइफ अपनी लाइफ को जीए अपनी जिन्दगी को जीए तो उनके जीवन में किन बातों को करना ज़रूरी है और किन बातों से दूर रहना ज़रूरी है कि एक साइकल दो पहियों पर चलती है और वो तब चलती है अगर दोनों पहिये एक समान चले अगर एक पहिया यह कह दे कि मैं तो चलूंगा इन्हीं तो फिर वह आगे नहीं बढ़ सकता तो हमारे जीवन में अपने वाइफ को कम समझना कि वो कम है यह बहुत बढ़ी गलत फ तो परमिश्यर ने सोच समझ कर एक हिस्सेदारी के साथ बनाया और 100% सम्मान दोनों को दिया है कोई किसी से छोटा नहीं कोई किसी से बड़ा नहीं है परमिश्यर के कलाम के मुताविक परमिश्यर ने वाइफ को बनाया हस्बंड की मदद के लिए और हस्बंड को बनाया दूसरे का सम्मान करें और प्रभु में आगे बढ़ते रहें और एक छोटा सा सौंग है मैं उसे डेडिकेट करना चाहूंगा अपने शादी शुदा जिन्दगी के लिए जिनको खुदा ने जुडा है कभी उनको जुदा ना करना जिनको खुदा ने जुडा है कभी उनको जुदा ना करना अनमोल लडियों की घडियों से इनको जुदा ना करना कभी इनको जुदा ना करना जिनको खुदा ने जुडा है कभी उनको जुदा ना करना कभी उनको जुदा ना करना शोहर से यू एहदे वपा हो जैसे खुदा बंद से ये शोहर से यू एहदे वपा हो जैसे खुदा बंद से ये शोह की शहदादी है ये रखना उल्फत इससे ये शोह की शहदादी है ये रखना उल्फत इससे तू सर इसका मसी सर तेरा तन से जुदा ना करना कभें को जुदा ना करना जिन को खुदा ने जोडा है कभें को जुदा ना करना कभें को जुदा ना करना प्रेज़ लॉट हालिलोया सच मुच में मैं परमिश्य का धन्यबात करते हैं सुन्दर समी के लिए जो परमिश्य ना हमें बक्षा करना झाल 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 प्रश्चाइब आप यह जो झाल झाल यह जो एक मैंने फैमिली फोटो करनी है अपने चर्च फैमिली के साथ तो सब इज़े तरगाई झाल झाल